नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपका दोस्त Abhishek singh, रोज की तरह एक बार फिर से आपके सेवा में हाजिर हूं मुर्गियों का थोक भाव लेकर के। किसान भाइयों, हमारा एकमात्र चैनल है जो कि बिना पैसे लिए रेगुलर बेसिस पे डेली आपको मुफ्त में मुर्गियों के थोक भाव दोस्तों आपको प्रोवाइड करवा देते हैं, बिल्कुल सटीक और सही टाइम पे। तो चलिए आज का भी वीडियो स्टार्ट करते हैं वेस्ट बंगाल से। तो कोलकाता की बात कर ले, 115 का अपडेट है। मदीनपुर 110 रुपीज, सिलीगुड़ी 113 रुपीज़, दार्जिलिंग 113, मुर्शिदाबाद 113 रुपीज़, मालदा 116, उत्तर दिनाजपुर 116 रुपीज़, दक्षिण दिनाजपुर 116। कूच बिहार की बात कर लेते हैं 125 रुपीज़, हावड़ा की बात कर ले 115 रुपीज़, पाकुड़ 108 रुपीज़, पुरुलिया 109, हुगली 111, बर्धमान 110 रुपीज़, नदिया 113 रुपीज़, सूरी 109 रुपीज़, अलीपुरदूर 125 का अपडेट है। तो किसान भाइयों, आज का अपडेट आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए, क्योंकि कारण यह है कि आज अपडेट में कोई एक ट्रेंड नहीं चल रहा है कि यहाँ के रेट बढ़ गए हैं, यहाँ के रेट गिर गए हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं। जैसे कि आप देख सकते हैं नदिया में कल 114 का अपडेट था, आज 113 का अपडेट है, ठीक है, एक रुपये की गिरावट है। सूरी में कल भी 109 का अपडेट था, आज भी 109 का अपडेट है, बिल्कुल स्थिर है। तो एक जगह गिरावट है, एक जगह स्थिर है। और अलीपुरदूर में जैसे ही आते हैं दोस्तों, वहाँ कल 121 का था, आज 125 का था, वहाँ चार रुपये की बढ़त है। तो ऐसे में दोस्तों कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है और ऐसे में पोल्ट्री फार्मर को ही घाटा होता है, क्योंकि जो डीलर होते हैं वो तो कभी घाटा खाते नहीं हैं, वो या तो अफवाह का सहारा लेते हैं या फिर दोस्तों जो, अ, पोल्ट्री फार्मर रहते हैं उनको अगर रेट की जानकारी नहीं है तो वहाँ से भी वो कुछ ना कुछ कर लेते हैं। तो इसलिए अब सभी होलसेलर ख़राब होते हैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ दोस्तों, लेकिन ईमानदारी से रेट बढ़ गया है घट गया है ऐसा बताने वाले जो डीलर होते हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा तो नहीं है, दो चार रुपए का वो हेर फेर करते ही रहते हैं। तो इसलिए आपको भी सावधान रहने की आवश्यकता है दोस्तों, उनका भी बिजनेस है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसलिए आप खुद सतर्क रहें और अपने अनुसार अपने जो एरिया का रेट चल रहा है उसी अनुसार अपने मुर्गियों को बेचना चाहिए। उत्तराखंड की बात कर लेते हैं दोस्तों, देहरादून 77 का अपडेट है। यूपी चलते हैं, फैजाबाद पिचासी, सीतापुर पिचासी, वाराणसी पिचासी रुपीज, अमेठी, जौनपुर, उन्नाव, कानपुर, बस्ती, रायबरेली, गोरखपुर, प्रतापगढ़, गोंडिया और लखनऊ में पचासी का ही अपडेट है। तो यहाँ पे एक जैसे रेट खुले हैं दोस्तों, कोई बदलाव वाली बात यूपी में देखने को नहीं मिल रहा है। अब चलते हैं साउथ की तरफ, फिर आएंगे नॉर्थ की तरफ, बिहार झारखंड वगैरह का भी रेट मैं बताऊंगा आपको। तो तमिलनाडु के चेन्नई से हमारे पास मात्र सड़सठ यानी कि 67 का अपडेट है। बहुत बड़ी गिरावट जो है वो देखने को मिल रहा है तमिलनाडु में। कोवाई छियासठ रुपीज़, इरोडे अड़सठ रुपीज़, कारूर बहत्तर रुपीज़, पिलानी अड़सठ रुपीज़ और सालेम अड़सठ का ही अपडेट है।
अब चलते हैं राजस्थान की तरफ। कोटा तिहत्तर रुपीज बिल्कुल स्थिर रेट है। जयपुर सड़सठ रुपीज, झुंझुनू सड़सठ रुपीज, शिकार सड़सठ रुपीज, बेवेर छियासठ का अपडेट है, बगड़ू सड़सठ का अपडेट है। पंजाब चलते हैं तो पंजाब की बात कर ली जाए दोस्तों तो सेवेंटी टू बहत्तर का अपडेट है। पठानकोट सत्तर रुपीज़, होशियारपुर बहत्तर रुपीज़, लुधियाना बहत्तर, पटियाला बहत्तर का अपडेट है। उड़ीसा चलते हैं, उड़ीसा के राउरकेला आईबी से छियासी का अपडेट है। कटक नब्बे रुपीज़, अंगुल पचासी रुपीज़, बालासोर पंचानवे, भुवनेश्वर नवासी, बोलांगीर पचासी रुपीज़। आगे बढ़ते हैं, नयागढ़ पिचासी का अपडेट है। उड़ीसा के बाद चलते हैं महाराष्ट्र की तरफ तो अमरावती पिचासी रुपीज़, नागपुर नब्बे का अपडेट है, यवतमाल छियासी रुपीज़, वर्धा छियासी, गोंडिया अट्ठासी रुपीज़, बुल्धाना नब्बे रुपीज़, वसीम नब्बे का अपडेट है, नासिक चौंसठ रुपीज़, मुंबई चौंसठ रुपीज़, पुणे चौंसठ, नगर चौंसठ का अपडेट है। अकोला अस्सी रुपीज़, बीड चौंसठ रुपीज़, लातूर चौंसठ का अपडेट है, इंदापुर चौंसठ, पनवेल चौंसठ रुपीज़, एवं सतारा चौंसठ का अपडेट है। एमपी चलते हैं मध्य प्रदेश की तरफ तो सिंगरौली से हमारे पास जो खबर है वो अस्सी का है। जबलपुर अस्सी का ही अपडेट है। चुरहट की बात कर ले बेरासी रुपीज़, सधौल अस्सी का अपडेट है, बैतूल चौरासी रुपीज़, सौसार की बात कर लेते हैं छियासी का अपडेट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं केरला का। किसान भाइयों, अगर हमारा ये जो प्रयास है आप तक मुर्गियों के थोक भाव पहुंचाने का, वो अगर आपको समझ में आ रहा है, आपको इससे फ़ायदा हो रहा है, तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि रोज़ सुबह नोटिफिकेशन के जरिए आपके मोबाइल तक मुर्गियों के रेट बिल्कुल मुफ्त में, फ्री में पहुंचते रहें। तो आगे बढ़ते हैं, केरला की बात कर लेते हैं, तिरसठ का अपडेट है, तिरुवनंतपुरम तिरसठ रुपीज़। कालीकट की बात कर लेते हैं, तिरसठ का अपडेट है, कन्नूर तिरसठ का अपडेट है। बेंगलोर चलते हैं जो कि है कर्नाटका में, चौहत्तर का अपडेट है, हसन बेरासी रुपीज़, देवानहाली अस्सी रुपीज़, हॉस्पेट पचहत्तर रुपीज़, बेलगम उनासी का अपडेट है। झारखंड चलते हैं, जमशेदपुर पंचानवे रुपीज़, रांची पंचानवे, बड़ही संतानवे, बोकारो संतानवे, धनबाद संतानवे रुपीज़, चाईबासा पंचानवे का अपडेट है। जम्मू कश्मीर सतहत्तर रुपीज़, हरियाणा सतहत्तर का अपडेट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चलते हैं गुजरात की तरफ तो वलसाद साठ रुपीज़, नवसारी बासठ रुपीज़। आगे बढ़ते हैं, हिम्मतनगर की बात कर लेते हैं तो पैंसठ का अपडेट है। आनंद हमारे पास अभी तक अपडेट नहीं आया, पालनपुर कोई खबर नहीं, जामनगर से अभी तक अपडेट जो है वो नहीं आया है। दिल्ली चलते हैं, गाजीपुर मंडी की बात कर लिया जाए पिचासी का अपडेट है। छत्तीसगढ़ चलते हैं, रायगढ़ इक्यासी रुपीज़, खरसिया इक्यासी, कोरबा अस्सी रुपीज़, अंबिकापुर तिरासी रुपीज़, पत्थलगांव तिरासी, आगे बढ़ते हैं, रायपुर आईबी की बात कर लेते हैं अट्ठासी रुपीज़, राजनांदगांव आईबी की बात कर लेते हैं सतासी का अपडेट है। बिहार चलते हैं, बिहार के दरभंगा से बेरासी, बेगूसराय बेरासी, हाजीपुर बेरासी, मुजफ्फरपुर बेरासी रुपीज़, मोतिहारी बेरासी रुपीज़, पूर्णिया पंचानवे रुपीज़, सुपौल तिरानवे का अपडेट है, भागलपुर पंचानवे का अपडेट है। किसान भाइयों, बिहार के रेट में भी जो गिरावट है वो कुछ ज़्यादा ही है, चार से पाँच रुपये प्रति किलोग्राम। अगर एक दिन में मुर्गियों का रेट बढ़ता है या फिर घटता है तो उससे बड़ा बदलाव के रूप में देखा जाता है और बिहार में कुछ ऐसा ही गिरावट के तौर पे देखा जा रहा है। डरने वाली कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी दोस्तों अभी जो है वो रेट थोड़े से डाउन हो रहे हैं, लेकिन सावन जैसे ही ख़त्म होने से अब तो समय आ गया है दोस्तों, एक दो दिन इंतजार कर लीजिए, रेट अपने आप बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो सासाराम अस्सी रुपीज़, नवादा पचासी रुपीज़, पटना छियानवे रुपीज़, अरवल अस्सी रुपीज़, बक्सर अस्सी एवं सिवान बिरासी का अपडेट है। आगे बढ़ते हैं, आंध्र प्रदेश तेलंगाना की बात कर ले, चित्तौड़ सतासी रुपीज़, नेल्लौर की बात कर लेते हैं पिचासी रुपीज़, भी कोटा सत्तर का अपडेट है, एम पाली बहत्तर का अपडेट है। किसान भाइयों, अगर आप अपने मुर्गियों को पालन कर रहे हैं और अभी सावन की वजह से आपको अगर रेट सही नहीं मिल रही है तो आप।